हेलो फ्रेंड, मैं Brijesh Kumar, official YouTube channel G O V T यानी Government Jobs4u में आज का वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में विभिन्न पद के बारे में बताने वाला हूं और लाइब्रेरी साइंस के फील्ड में टोटल आठ पद पर आवेदन आमंत्रित हैं और विभिन्न विषय सहित सभी पद की बात करें तो टोटल बयासी पद हैं, यानी बयासी पदों पर ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किया गया है। एक अच्छा वैकेंसी है बट कंट्रेक्चुअल बेसिस पे है, यानी अप्रेंटिसशिप या अप्रेंटिस के लिए आवेदन आमंत्रित हैं, जिसमें लाइब्रेरी साइंस के फील्ड में टोटल आठ पद पर आवेदन आमंत्रित हैं। तो विभिन्न विषय की बात कर लेते हैं और अप्लीकेशन फॉर्म कैसे फिल करना है, या तो वेबसाइट पर अप्लीकेशन फॉर्म दिया हुआ है, वहाँ से आपको डाउनलोड करना है, यानी ऑफलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है। और आगे की जो प्रोसेस है, कहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना है, सबसे पहले एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने से पहले तो डिटेल जानकारी मैं अभी आपको बताऊंगा। तो पद की बात करें तो जो पद हैं अप्रेंटिसशिप के लिए हैं, विभिन्न ट्रेड में आवेदन आमंत्रित हैं। क्वालिफिकेशन मैं आपको अभी बताने वाला हूँ। नंबर ऑफ वैकेंसी यहाँ पे दिया गया है और जो मंथली सैलरी मिलेगी कंट्रेक्चुअल सैलरी वो यहाँ पे दिया गया है। तो यह जो नोटिफिकेशन है अप्रेंटिसशिप, डिप्लोमा अप्रेंटिसशिप या ग्रेजुएट अप्रेंटिसशिप के लिए आवेदन आमंत्रित हैं। इन्वायरमेंटल और या सिविल में जो है इन्वायरमेंटल, सिविल और केमिकल इंजीनियरिंग में टोटल चार पद हैं। इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में पच्चीस पदों पर आवेदन आमंत्रित हैं। इसी में जो है बीस पद हैं और आईटी में जो है दस पद हैं। कंप्यूटर सॉफ्टवेयर में जो है computer science, IT, software engineering में टोटल बारह पद हैं। अप्लाइड फिजिक्स में जो है क्वालिफिकेशन में अप्लाइड फिजिक्स इलेक्ट्रॉनिक्स में तीन पद हैं और लाइब्रेरी साइंस में टोटल पद हैं आठ। इस तरह से टोटल बयासी पदों पर आवेदन आमंत्रित हैं। सभी पद के लिए जो सैलरी है आठ हज़ार से लेकर नौ हज़ार रुपये पर मंथ के हिसाब से आपको सैलरी मिलेगी। एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने के लिए आपको क्या करना है कि सबसे पहले नेशनल अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग स्कीम के वेबसाइट पे जाना है, वहाँ से रजिस्ट्रेशन करना है। उसके बाद यह जो जहाँ पे वैकेंसी आया है ना, इस वेबसाइट पे आपको जाना है, वहाँ से एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करना है, उसको फिल करना है और उसके उपरांत आपको सेंड करना है। आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है पच्चीस जुलाई दो हज़ार चौबीस तक, इसमें जो एड्रेस दिया गया है ना, यहाँ पे एड्रेस दिया गया है, यानी दिल्ली में आवेदन आमंत्रित है, तो इस एड्रेस पे आपका एप्लीकेशन फॉर्म पहुँचना चाहिए। अब सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण बात यह है कि यह जो वैकेंसी है यानी DTU में आवेदन आमंत्रित हैं और इस संस्था के पास राइट्स हैं कि पदों की संख्या बढ़ा सकता है और घटा सकता है, या रिक्वायरमेंट पड़ी तो अपली ये जो वैकेंसी है इसको कैंसिल भी कर सकता है।
विदाउट नोटिस दिए यह एप्लीकेशन जो है इसको कैंसिल भी कर सकता है। इसके अलावा ओरिजिनल और copy of all relevant document application form के साथ में जो है जिस दिन आपको इंटरव्यू होगी उस दिन आपको पहुंचना है। इसके बाद तीसरे नंबर में दिया है कि कंप्लीट अप्रेंटिसशिप, यानी अप्रेंटिसशिप एक साल के लिए होता है और कंप्लीट करने के बाद आपको कोई राइट्स नहीं है कि आप कोई कंप्लेन करेंगे। सबसे पहले एन ए टी एस पोर्टल है अप्रेंटिसशिप एक्ट के थ्रू 1961 और अप्रेंटिसशिप एक्ट एंड जो रूल्स है 1992, यह रूल्स अप्लीकेबल है। अप्लीकेबल का मतलब कि सबसे पहले इस संस्था पर रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है, उसके बाद एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना पड़ता है। अब यह जो वैकेंसी है ना, दिल्ली में आवेदन आमंत्रित हैं और दिल्ली टेक्नोलॉजिकल यूनिवर्सिटी में आवेदन आमंत्रित है। यह नोटिफिकेशन डाउनलोड करने के लिए मुझे काफ़ी टाइम लगा, तो आपको भी टाइम लगेगा डाउनलोड करने में, तो इसलिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करके रखें जिससे कि अपडेट और नई वीडियो की जानकारी मिलता रहे। और इस वीडियो को लाइक करने के साथ साथ इतना शेयर करें कि सभी लाइब्रेरी प्रोफेशनल्स अदर जो अप्रेंटिसशिप करना चाहते हैं आप सभी को यहाँ पे अप्रेंटिसशिप के लिए अप्लाई करें और आपकी नौकरी यहाँ पे लगे। तो इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें कि आपकी फ्रेंड भी इससे अप्लाई करें। एक बात को ध्यान में रखना है।